बीएड बैचलर ओफ एजुकेशन यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है हम बीएड में प्रीवेश येर के कोशन पेपर कर रहे हैं हम 2018 के सभी कोशन पेपर कर चुके हैं अगर आपने उनकी वीडियो नहीं देखिए तो प्लीज एक बार उनकी वीडियो देखिए और 2017 के भी हम लगबग सारे पेपर कर चुके हैं ये लास्ट पेपर है अगर आपने उनकी वीडियो भी नहीं देखिए तो प्लीज एक बार देखिए प्लेइलिस्ट में जाकर मैं आपको उपर लिंक भी प्रवाइड कर रहा हूँ आप उस लिंक पर क्लिक करकर भी ये सभी वीडियो देख सकते हैं चलिए आज हम B.Ed. First Year Paper 5 Pedagogy of Commerce 2017 का कोशन पेपर कर रहे है B.Ed. में एडमिसन लेते हैं आपने जोन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट करा था उसी सब्जेक्ट के ये पेड़जोजी के पेपर होते हैं चलिए एक बार हम देख लेते हैं Commerce का पेपर कैसा आता है ये सब्जेक्ट के अंदर कोई भी डाउट है तो आप हमें मेल कर सकते हैं आपको उसका जवाब जरूर मिलेगा आप YouTube वीडियो के नीचे कमेंट बोक्स में भी अपना डाउट पूछ सकते हैं आपको उसका भी रिपलाई जरूर मिलेगा हमारी वीडियो को हमारी लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें चलिए अब पढ़ते हैं बी एड फर्स्ट येर जून दो जार सत्रा पैड़जोजी ओफ एकनोमिक्स पैड़जोजी ओफ कोमर्स टाइम थ्री आवर्स मार्क्स 80 नोट अटेंड अटेंड अटेंप फाइफ कोशन इन ओल स्लेक्टिंग वन कोशन फ्रों इच ओफ फोर यूनिट कोशन नमबर वन इस कंपल्सरी ओल कोशन कैरी इकवल मार्क्स जैसा कि मैंने पहले की वीडियो में भी आपको बताया हुआ है टोटल नो कोशन होते हैं आपको कोई पांच करने होते हैं कोशन नमबर वन कंपल्सरी होता है उसके अंदर चार पार्ट होते हैं चार पार्ट चार चार नमबर के होते हैं कोरा नंबर का कोशन नंबर वन होता है इसके लिए आपकी चार यूनिट होती है हर यूनिट में दो दो कोशन होते हैं आपको उन दो कोशनों में से एक कोशन करना कंपल्सरी है गलती से भी ऐसे मत करना कि एक यूनिट के दोनुही कोशन कर दो आपको नंबर एक ही कोशन के मि पार्ट वन, वैल्यूस ओफ टीचिंग कोमर्स, पार्ट सेकिंड नीड ओफ नैशन प्लैन, पार्ट थ्री, यी रिसोर्सीज एज टीचिंग लर्निंग मेटिरियल, पार्ट फोर, इम्पोर्टेंस ओफ कॉंटिनियूस और कॉंप्रिहंसिव एवैलिएशन, यह चारो कोशन नमबर टू, explain the meaning, nature, scope of commerce as school subject, कोशन नमबर थ्री, discuss the taxonomy of instructional objective given by Bloom and his associates, unit second, what do you mean by pedagogical analysis, explain the importance and steps of pedagogical analysis, यह कोशन लगबग, आप किसी भी subject में बियाड कर लो, यह कोशन जरूर आता है Q5. Give pedagogical analysis of the topic advertisement, unit 3, what is curriculum, discuss the principle of curriculum, construction of commerce, also give suggestions to improve the existing curriculum of commerce, Q7, describe the various components of skill of stimulus variation with the suitable example, unit 3, Q5. Fourth, what do you mean by problem solving method, explain its merits and demerits, Q7, discuss the steps of construction, achievement test, why achievement test are important for a commerce teacher, देखिए, आप किसी भी subject में बियाड करिए, आपको यही कोशन मिलेंगे, बैस जैसे यहां commerce है, commerce की जगा economics लिख देंगे, economics की जगा mathematics लिख देंगे, कोशन यही रहेंगे, एक बार मैं हिंदी मिडियों वाले बच्चों को भी दिखा दू, यह देखिए, यह सब से उपर ह यूनिट 1 के, आप screenshot ले सकते हैं, यह देखिए, यह देख लीजी एक बार हो, एंड में एक बार फिर मैं यही कहूँगा, कोई भी डाउट वा बे धड़क, पूछ सकते हैं हमारी email ID पर भी और comment box में भी, थैंक यू फूर वाचिंग, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें,